तो सैमसंग ने एक नया अपडेट रोल आउट किया है, जिसकी मदद से यहाँ पर जो नोटिफिकेशन पैनल है आप उसको और भी बेटर तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से कलर चेंज हो रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे एडवांस फीचर्स मिल जाते हैं इस नए अपडेट के अंदर। तो सारी जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूं, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो अपडेट चेक करने के लिए आपको गुड लॉक में चले जाना है, उसके बाद यहाँ पर लाइफ ऐप में चले जाना है। यहाँ पर नोटी स्टार हमें देखने को मिलेगा, इस पर प्रेस एंड होल्ड करना है, गो टू स्टोर। यहाँ पर सभी डिटेल्स शो करेंगे क्या कुछ यहाँ पर चेंजेस किया गया है। तो यहाँ पर बात करें इसके लेटेस्ट वर्जन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं six point zero point nine two point zero इसका वर्जन है। और व्हाट्स न्यू में देख सकते हैं supports one U I six point one point one. तो बहुत ही जल्द Samsung S twenty four series, S twenty three series, S twenty two series में one U I six point one point one आने वाला है, तो उसका सपोर्ट दे दिया गया है। Change widget logic on cover screen, तो ये फोल्डेबल डिवाइसेस के लिए है। Added selection of notification screen background colour on lock screen, fixed and issue where receiving notification with large images caused error. तो ये कुछ इम्प्रूवमेंट्स और नए फीचर्स ऐड किए गए हैं, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको इसको कर लेना है अपडेट। अपडेट करने के बाद मैं इसके चेंजेस बताता हूँ। तो अपडेट करने के बाद आपको गुड लॉक में चले जाना है, यहाँ पर आपको लाइफ अप में जाना है और नोटी स्टार एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। यहाँ पर नोटिफिकेशंस ही शो करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सभी नोटिफिकेशंस देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर डिटेल में नॉर्मल नोटिफिकेशन पैनल में तो कुछ इस तरह से नोटिफिकेशंस आते हैं, यहाँ पर आपको डिटेल डिटेल में नोटिफिकेशंस देखने को मिलते हैं विथ लार्ज आइकन्स, कुछ इस तरह से। यहाँ पर आप कीवर्ड से भी सर्च कर सकते हैं, जैसे यूट्यूब हो गया, कोई मैसेज हो गया, आप उसका कीवर्ड यहाँ पर डालकर सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर मैं क्लियर भी कर देता हूँ नॉर्मल नोटिफिकेशन पैनल से नोटिफिकेशन, तो यहाँ पर तब भी रहता है। यहाँ पर चलते हैं सेटिंग्स में, तो सबसे पहला है एक्टिवेट नोटी स्टार, तो आपको एक्टिवेट कर देना है। यहाँ पर नए फीचर की बात करें तो ये नया फीचर ऐड किया गया है यूजिंग ऑन लॉक स्क्रीन। यहाँ पर बैकग्राउंड कलर ऐड किया गया है। यहाँ यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर आपको कलर चूज कर लेना है, ट्रांसपेरेंसी यहाँ पर चूज कर लेना है और डन पे क्लिक कर देना है। और जब आपका डिवाइस लॉक होगा तो यहाँ पर एक आइकन देखने को मिलेगा, इस तरह से आपको स्वाइप कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं जो कलर मैंने सेट किया है उसी कलर का बैकग्राउंड हमें देखने को मिल रहा है, जो कि देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं इसको ऑफ़ कर देता हूँ तो यहाँ पर ये ऑप्शन नहीं मिलता है। तो यहाँ पर ऑन करने के बाद आपको देखने को मिलेगा ये ऑप्शन एरो।
इसको आपको स्वाइप करना है, आपको सभी नोटिफिकेशंस मिल जाते हैं। और यहाँ पर मान लीजिए नोटिफिकेशन पैनल से नोटिफिकेशन रिमूव भी हो जाता है तो अब भी यहाँ पर शो करेगा दोस्तों। और यहाँ से आप अलग-अलग कलर्स भी चूज कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे येलो कलर है तो यहाँ पर मैंने येलो कलर अप्लाई किया हुआ, तो कुछ इस तरह से नोटिफिकेशंस हमें देखने को मिल रहे हैं। आप अलग-अलग कलर्स यहाँ पर चूज कर सकते हैं। इसके बाद है सिंक विथ स्क्रीन लॉक, तो अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो यहाँ पर आपको पासवर्ड पिन जो भी आपने सेट किया होगा वो इंटर करने के बाद ही यहाँ पर ओपन होगा दोस्तों। और यहाँ पर बैकग्राउंड कलर भी यहाँ पर चेंज नहीं होगा। यहाँ पर ये ऑप्शन अभी ऑन है तो कुछ इस तरह से ये शो कर रहा है नोटिफिकेशंस। लेकिन अगर आप इसको ऑफ कर देते हैं तो जो नॉर्मल है कुछ इस तरह से यहाँ पर शो कर रहा है। तो ये नया फीचर ऐड किया गया है सैमसंग की तरफ से। यहाँ पर बात करें फीचर्स की तो सबसे पहला है एप्लीकेशन लिस्ट। किन किन एप्लीकेशंस का नोटिफिकेशन आपको चाहिए आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। मैंने ऑल सिलेक्ट किया हुआ है। यूज़र फिल्टर लिस्ट, यहाँ पर स्पेशली आपको किन कीवर्ड्स और एप्लीकेशंस को देखना है नोटिफिकेशंस, आप उसको यहाँ पर चूज कर सकते हैं। इसके बाद है स्टार्ट आइकन सेटिंग, यहाँ पर जो लॉक स्क्रीन में स्टार्ट का आइकन देखने को मिलता है आप उसके कलर को चेंज कर सकते हैं, ट्रांसपेरेंसी को चेंज कर सकते हैं और सेव पे क्लिक कर देना है, ये सेव हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद है यहाँ पर next option notification storage period, तो यहाँ पर कितने समय तक आपको नोटिफिकेशंस चाहिए, आप मैक्सिमम वन ईयर का सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर लास्ट वन ईयर का आप नोटिफिकेशंस यहाँ पर चेक कर सकते हैं, यहाँ पर ये सेव रहेगा। मैंने यहाँ पर थर्टी डेज सिलेक्ट किया है, थर्टी डेज मेरे लिए इनफ है दोस्तों। तो आप इस तरह से इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल एप्लीकेशन है, आप इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। तो यही था आज के इस वीडियो में, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। चैनल पे यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।